पप्पू का परीक्षा पेपर चल रहा था। पप्पू का परीक्षा पेपर चल रहा था। मैडम बहुत ही सख्त थी, इसलिए नकल मारने का मौका नहीं दे रही थी। पप्पू ने एक पर्ची मैम को दी तो मैडम पूरे पेपर के दौरान कुर्सी पर ही बैठी रही। सबने खूब नकल मारी, खूब नकल मारी। सभी बच्चों ने पूछा, अरे पप्पू, तूने पर्ची में ऐसा क्या लिखा था? पप्पू बोला, मैंने लिखा था, मैडम जी आपकी सलवार पीछे से फटी हुई है। पप्पू पास हो गया। असली मम्मी, एक बात तुम्हें कितनी बार बतानी पड़ती है? धमकाने वाली मम्मी, आने दो पापा को, तुम्हारी शिकायत करूंगी। इतिहास पसंद करने वाली मम्मी, जब मैं तुम्हारे उम्र की थी तो अपना सारा काम खुद करती थी। भविष्यवाचक मम्मी, मुझे तो पता था ये ज़रूर टूटेगा। भ्रमित मम्मी, मैं इंसान हूँ या मशीन? कंजूस मम्मी, रोटी तुम्हारे लिए बनाई थी या उसे कुत्ते से खिलाने के लिए नहीं? सक्की मम्मी, सौ में सौ ज़रूर तुमने कोई नकल की होगी। सबकी मम्मी, इस मोबाइल को आग लगा दूंगी।